प्रिय विद्यार्थियों, इस समय हम देख रहे हैं कक्षा सात हिंदी विशिष्ट भाषा भारती और इसका पाठ बारह है नींव का पत्थर। इसके प्रश्नोत्तर आज हम पढ़ेंगे। आ, मेरा लैपटॉप खराब हो गया है तो अभी मैं मोबाइल से वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये अभ्यास प्रश्न है, बोध प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क है, जूही के चरित्र की सबसे बड़ी विशेषता है हंसना। आपको जूही की हंसी से क्या प्रेरणा मिलती है? तो इसका उत्तर देखें हम पहले। तो इसका उत्तर है, जूही की हंसी से यह प्रेरणा मिलती है कि हमें विपरीत परिस्थितियों में भी हंसकर समस्याओं का सामना करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। ख है प्रश्न का, वीरता कलंकित न हो, सुशोभित हो, इसके लिए कौन कौन से कार्य करना चाहिए? इसका उत्तर है, हमें मातृभूमि के प्रति आदर होना चाहिए, उसका सम्मान करते हुए किसी भी कार्य से मुंह नहीं मोड़ना चाहिए। हमें ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहिए जिससे हमारी वीरता कलंकित हो। देश सेवा हेतु सदैव तत्पर रहना चाहिए। प्रश्न ग है, निम्नांकित के चरित्र की विशेषताएं लिखिए। क है लक्ष्मीबाई, ख मुंदर, ग तात्या। ये है लक्ष्मीबाई के चरित्र की विशेषताएं: देशभक्ति, जनसेवा, राष्ट्र सेवा, मातृभूमि के प्रति प्रेम, कुशल एवं वीर योद्धा। ये है मुंदर के चरित्र की विशेषताएं: आज्ञापालक, वीर, मातृभूमि के प्रति प्रेम, महारानी लक्ष्मीबाई की सहेली, स्वराज्य के प्रति प्रेम। और ये है तात्या के चरित्र की विशेषताएं: प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन के सेनानी, महारानी लक्ष्मीबाई के सहयोगी, मातृभूमि की सुरक्षा के अधिकारी, स्वराज्य की नींव का आधार, निर्भीक सैनिक। प्रश्न नंबर दो है, निम्नांकित कथनों का आशय स्पष्ट कीजिए। ये क है, हम सब मिलकर या तो स्वराज्य प्राप्त करके रहेंगे या स्वराज्य की नींव का पत्थर बनेंगे। इनका आशय स्पष्ट करना है। तो इसका आशय है, हमारे सभी के सम्मिलित प्रयासों से स्वराज्य मिल भी सकता है और नहीं भी। अगर नहीं मिला तो स्वराज्य प्राप्त करने की दिशा में पहले नींव के पत्थर बन दूसरों को प्रेरणा दे सकेंगे।
दूसरा है ख, सूर्य का तेज अनंत सूर्य में विलीन हो गया। इसका आशय है महारानी लक्ष्मीबाई का सेनापति रघुनाथ राव कहता है कि महारानी लक्ष्मीबाई एक सूर्य का तेज ही है जो कभी विलीन नहीं हो सकता। वो कभी न विलीन होने वाले अनंत सूर्य के तेज में विलीन हो गया, अर्थात वीर गति प्राप्त कर अमर हो गई। अब यहाँ पर है प्रश्न नंबर तीन, निम्नांकित कथन किसके द्वारा कहे गए? तो क है, स्वराज्य की लड़ाई स्वराज्य मिलने पर ही समाप्त हो सकती है भाई साहब। तो ये किसने लक्ष्मीबाई से कहा? तो ये कहा था मुंदर ने लक्ष्मीबाई से कहा था। ख है, महारानी जी विश्वास दिलाता हूं कि आपकी पवित्र देह को छूने का साहस केवल पवित्र अग्नि ही कर सकेगी। तो ये किसने लक्ष्मीबाई से कहा? तो ये लक्ष्मीबाई के जो सेनापति थे रघुनाथ राव, उन्होंने लक्ष्मीबाई से कहा। ग, मैं किसी के लिए सरदार हो सकता हूं पर आपके लिए तो सेवक ही हूं। ये किसने लक्ष्मीबाई से कहा? तो ये तात्या ने लक्ष्मीबाई से कहा। ख है, आज हमें स्वामी भक्त से ज्यादा देशभक्तों की आवश्यकता है। तो यहाँ पर किसने जूही से कहा? लक्ष्मीबाई ने जूही से कहा। अब देखो भाषा अध्ययन में प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए, पर इसमें शब्द नहीं दिए हैं। अब दूसरा देखें, निम्नलिखित शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो वाक्यों में प्रयोग है विलास प्रियता, जनसेवक, स्वामी भक्त, मरहम पट्टी। ये चार शब्द हैं जिनका वाक्यों में प्रयोग करना है। तो इनके वाक्य में प्रयोग देखते हैं हम। तो यहाँ पर विलास प्रियता का वाक्यों में प्रयोग है, जब तक हम विलास प्रियता को नहीं छोड़ेंगे तब तक हम स्वराज्य तब तक हमें स्वराज्य नहीं मिल सकता। यह है जनसेवक का वाक्य प्रयोग, जब तक हम सच्चे जनसेवक नहीं बन जाते हमें स्वराज्य नहीं मिल सकता। स्वामी भक्त, आज हमें स्वामी भक्त से ज्यादा देशभक्तों देशभक्तों की आवश्यकता है। मरहम पट्टी, हमें हमेशा घायलों की मरहम पट्टी अवश्य करना चाहिए या करवाना चाहिए। अब देखो ये प्रश्न नंबर तीन है, सही शब्द पर सही, अब तीन लिखा है, निशान लगाइए, मतलब सही का निशान लगाना है। तो देखो यहाँ पर है क है दुर्भाग्य, दुर्भाग्य अलग अलग, ये ये गलत लगा है, ये गलत है, ये गलत है, सही है दुर्भाग्य, तो जो सही है वही बता रहा हूं मैं। ख में ये है लक्ष्मीबाई, ये सही लिखा है, सही शब्द है। ग में सुरक्षित, ये सुरक्षित सही शब्द है। घ में समर्पित जो है ये लिखा है समर्पित, ये सही है। और अंग में ड में जो है ये लिखा है युद्ध घोष, द में आधा ध है, युद्ध घोष, ये सही शब्द है।
अब प्रश्न नंबर चार आता है, नीचे दिए गए शब्द समूह का प्रयोग करते हुए प्रत्येक से एक एक वाक्य बनाइए। क है क्या से क्या हो गया, ख है कहां से कहां पहुंच गई, ग नहीं नहीं और घ है कौन कहता है। तो इनसे वाक्य अपन बनाते हैं। तो देखो ये पहला है क्या से क्या हो गया। लक्ष्मीबाई कहती है कि मेरे देखते देखते क्या से क्या हो गया जूही, कहां से कहां पहुंच गई। कोरोना वायरस की लहर देखते ही देखते कहां से कहां पहुंच गई। ग है चार का ग, नहीं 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 यह काम करना अभी उचित नहीं है। और घ है कौन कहता है, कौन कहता है हमने आज पढ़ाई नहीं की। अब प्रश्न नंबर पांच है, इस पाठ में कौन, कहाँ, कब, किसने, किसे आदि से बने वाक्य आए हैं। इनसे बने प्रत्येक शब्द के दो दो वाक्य छांटकर लिखिए। तो इनके हम दो दो वाक्य लिखते हैं छांटकर। देखो कौन शब्द से कौन रघुनाथ, ये प्रश्नवाचक चिन्ह, कौन शब्द का उपयोग। ये तुम्हारी पीठ पर कौन है, ये कौन के। उसके बाद में कहाँ, और हाँ रघुनाथ कहाँ है। पहला मुंदर महारानी कहाँ है, ये कहाँ से। कब, बाई साहब आप यूं कब तक फटकारती रहेंगी। फिर कब क्या हो जाए कह नहीं सकते। तो ये कब के वाक्यों में प्रयोग हैं या इनसे बनने वाले शब्द हैं। किसने, किसने ग्वालियर से झांसी की ओर कूच किया। दूसरा है किसने सम्मान पाया है, देशभक्त ने या स्वामी भक्त ने। और पांचवा आखिरी वाला है किसे, उसने किसे सहायता के लिए वचन दिया। दूसरा है मेरी सहायता की किसे है दरकार। प्रश्न नंबर छह है, दिए गए संवादों का हाव भाव से वाचन कीजिए। रघुनाथ राव, महारानी आपने सुना? लक्ष्मीबाई, क्या रघुनाथ राव? जूही, क्या हुआ सरदार? रघुनाथ राव, महारानी जनरल ह्यूरोज की सेना ने मुरार की सेना को हरा दिया। जूही कांप कर, क्या पेशवा की सेना हार गई? तो इनका आपको हाव भाव से वाचन करना है। प्रश्न नंबर सात है, निम्नलिखित शब्दों के विपरीतार्थी शब्द लिखिए। विलोम शब्द लिखना है। सफलता का विफलता या हार, असफलता, विफलता, दुर्भाग्य का सौभाग्य, आकाश का पाताल, चेतन का अचेतन या मूर्छा, दुर्बल का सबल, दुश्मन का मित्र। ये इनके विपरीतार्थी शब्द। सफलता का असफलता, दुर्भाग्य का सौभाग्य, आकाश का पाताल, चेतन का मूर्छा या अचेतन, दुर्बल का सबल और दुश्मन का मित्र। अब आ रहा है अपना प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। मुहावरे क्या दिए हैं? हिमालय अड़ जाना, नींद खुलना, पीठ दिखाना, कलेजे पर पत्थर रखना। इनके वाक्यों में प्रयोग देखते हैं। हिमालय अड़ जाना, कभी कभी बड़े प्रश्नों को याद करने में हिमालय अड़ जाता है। नींद खुलना, त्रैमासिक परीक्षा में गणित में कम अंक आने पर तो मेरी नींद ही खुल गई। अब इसके बाद में पीठ दिखाना, अच्छे अच्छे विद्यार्थी पढ़ाई को कभी पीठ नहीं दिखाते। कलेजे पर पत्थर रखना, माँ अपने कलेजे पर पत्थर रखकर अपने बेटे को विदेश भेजती है। प्रश्न नंबर नौ है, निम्नलिखित शब्दों के समास विग्रह करते हुए समास के नाम लिखिए। तो शब्द क्या हैं? देशभक्त, रणभूमि, पेड़ पौधे, वीरबाला, फूल पत्ती, शुभ अशुभ, युद्ध घोष। तो ये है देशभक्त का समास विग्रह देश का भक्त और समास का नाम तत्पुरुष। रणभूमि समास विग्रह रण की भूमि और समास का नाम है तत्पुरुष। पेड़ पौधे समास विग्रह पेड़ और पौधे और समास का नाम है द्वंद्व समास। और शब्द वीरबाला समास विग्रह है वीर है जो बाला, समास का नाम कर्मधारय है। फूल पत्ती, फूल और पत्ती समास विग्रह द्वंद्व समास है ये। शुभ अशुभ, शुभ और अशुभ ये भी द्वंद्व समास है समास। युद्ध घोष, युद्ध का घोष और ये है तत्पुरुष समास। तो ये हमने प्रश्न, अब ये योग्यता विस्तार जो है, लक्ष्मीबाई से संबंधित सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता को याद कर कक्षा में सुनाइए। पाठ में आए ऐसे संवाद जो देश के प्रति प्रेम और उत्साह प्रकट करते हों उन्हें याद कीजिए और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। नंबर तीन है, अन्य वीरांगनाओं के चित्र संकलित कीजिए। ये आपके लिए होमवर्क है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।